इसमें आपकी और हमारी हम सब की सतर्ता बहुत महत्वपून है चाहे केंद्र सरकार हो या हमारी तमाम राज्य सरकारे हो या मुनिसिपालेटी हो ग्राम पंचायत हो सभी इस मामले को लेकर उचीत इंतजाम और देखरेक में जुटे हुए है हमारे पास कुशल डॉक्टर और मेडिकल स्टाप भी है सौंसादन भी है और जागरुक आप जैसे अनेक नागरिक भी है हमें बस अपनी सावधानियों में कोई कमी नहीं आनी देनी चाहिए और ये भी समझ लेना चाहिए कि सावधानिया क्या है बड़ी बड़ी बाते नहीं है जी कहता हूँ का आप भी याद रखिए और हर स्कूल में कॉलेज में सब जगा पर बताईए देखिए क्या करना है एक तो हमें बीना जरूरत के कहीं इखठा होने से बचना होगा और दूसरा हमें बार बार जितना हो सके अपने हाद धोते रहना चाहिए और बराबर सभाई करनी चाहिए अपने चहरे को अपने नाक और अपने मूँ को बार बार चूने की हमारी जो आदत है अब थोड़ा उस आदल को बदलना होगा जितना हो सके इस आदत को हमें कंट्रोल करना है और धूले हुए हाथों से ही अपने मूँ को टच करना चाहिए जानकारों का कहना यह है कि यह खांसते या छिंकते समय जो छीटे निकलते हैं सांस के साथ चोटे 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 बिंदू निकलते दिखते भी नहीं है उसमें जो भी संपर्ग में आता है उसे यह फैलता है ऐसे में जिस भी चीज़ पर ये छीटे गिरते हैं उसमें ये वाइरस कई दिनों तक जिवित रह सकता है इसलिए बार बार साबुन से हाथ दोना बहुत जरूरी है एक और आदत हमें जरूर डालनी है अगर खांसी और छीख हमें आती हैं तो कोशिश यही करनी है कि दूसरों पर इसके छीटे न पड़े और जो कपड़ा या रुमाल हमने छीखने के समय इस्तिमाल किया होता है उसे भी दूसरों के संपर्क में न आने दे साथियों जिन जिन लोगों को ये संक्रमन हुआ है उनको तो जरूरी निगरानी में रखा ही जा रहा है पूरे वाच में रखा जाता है लेकिन अगर किसी साथी को शक होता है कि वो किसी संक्रमित साथी के संपर्क में आया है तो उसको बहुत गवराने की जरुवत नहीं है अपने मूँ को मास्क से ढंक करके या किसी बड़े कपड़े से ढंक करके सबसे पहला काम करना चाहिए किसी ने किसी नजदी की अस्पताल में चेक करवा लीजिए यह बहुत जरूरी है परिवार में जो बाकी लोग होते हैं उनको भी इन्फेक्शन होने की आशंका ज्यादा होती है ऐसे में उनको भी जरूरी टेस्ट करा लेने चाहिए ऐसे साथियों को मास्क भी पहनने चाहिए गलव्ज भी पहनने चाहिए और दूसरों से मेरी सभी देश्वास्यों प्राथना है महर्बानी करके इन अफ्वावों से भी बचना है आपको कुछ भी लगता है जो भी करे अपने डॉक्टर की सलह से ही करे हम स्वयम डॉक्टर न बढ़ जाए और हाँ पूरी दुनिया आजकल नमस्ते की आदट डाल रही है अगर किसी कारण से हमने ये आदत छोड़ दी है तो हम भी हाथ मिलाने के बजाए इस आदत को फिर से डालने का भी मैं समयता यो उत्तम समय है नमस्ते करके ही एक दूसरे को ग्रीट करना चाहिए